Hello and welcome दोस्तों, स्वागत है मेरे YouTube channel Shashi photography में। तो दोस्तों मैं आज आपको बताने वाला हूं और साथ में एडिट करके दिखाने वाला हूं कि आप अपने फ़ोटो में फ्रेम के साथ लाइट वाली फ़ोटो कैसे एडिट कर सकते हैं। तो आज उसी के बारे में हम बात करने वाले हैं और मैं आपको एडिट करके दिखाने वाला हूं। तो लास्ट तक इस वीडियो में बने रहिएगा। और दोस्तों अगर ये वीडियो आपको पसंद आई तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और चैनल के साथ सब्सक्राइब भी कीजिएगा। और साथ में मेरे इंस्टा आईडी की लिंक भी दी हुई है, उस पर जाके आप फॉलो भी कर सकते हैं। तो हमें इस फोटो को सबसे पहले लाइटरूम में ऐड करना है, तो हम यहाँ से शेयर करके लाइटरूम में ऐड कर लेते हैं। इसके बाद अपनी फ़ोटो को लाइटरूम में ओपन कर लेना है और यहाँ से आपको एडिटिंग स्टार्ट करना है, ठीक है। तो दोस्तों इससे पहले मैं बता दूँ कि आपको अगर ये एडिटिंग लाइटरूम की नहीं करनी है तो आप नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक होगी, आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हो। लेकिन वहाँ पे एक कंडीशन है कि आपको डाउनलोड करते समय PASSWORD दिया जाएगा, जो कि आप इस वीडियो को देखेंगे पूरा तो उसमें आपको PASSWORD यही वीडियो में आपको शो हो जाएगी क्या PASSWORD है। अगर आप PASSWORD से डायरेक्ट एडिट करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, नहीं तो आप यहाँ से जो मैं बता रहा हूँ सब स्टेप को फॉलो करके आप एडिट कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैं इसे कलर टोन में आ जाता हूँ और उसके बाद वाइब्रेंस को बढ़ा लेता हूँ, ठीक है। इसके बाद मिक्स टूल पे ऊपर आ जाना है, तो ग्रीन कलर सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद ह्यू को बढ़ा लेंगे, उसके बाद सैटर्न को भी थोड़ा बढ़ा लेंगे और उसके बाद लुमिनेंस को अपने अनुसार मैच करा लेंगे, ठीक है। इसके बाद येलो टोन जो है उसको भी हम थोड़ा राइट के साइड रखते हैं और उसके बाद सैटर्न को भी बढ़ा लेते हैं और लुमिनेंस को थोड़ा सा कम कर लेते हैं। इसके बाद जो हमारी फेस है देख सकते हैं ये थोड़ा सा ऑरेंज टाइप हो गया है, तो इसमें क्या करेंगे, फेस वाले टोन में आएंगे और उसके बाद सैटर्न को थोड़ा सा कम कर लेंगे और लुमिनेंस को बढ़ा लेंगे, जिसमें कि हमारी फ़ोटो में जो फेस है वो ज़्यादा लाइट में आ जाए। तो दोस्तों यहाँ से हमारी फ़ोटो पूरी तरह से एडिट हो गई है। इसके बाद डन कर लेंगे। डन करने के बाद यहाँ से 3 ऑप्शन पे आके यहाँ से यहाँ शेयर के ऑप्शन पे आके यहाँ से सेव टू डिवाइस कर सकते हैं। तो यहाँ से आपकी फ़ोटो सेव हो जाएगी गैलरी में। अगर आप दोस्तों ये फ़ोटो को आप एडिट नहीं करना चाहते हैं, आप बस इसे एक क्लिक में एडिट करना चाहते हैं, तो सिंपल से क्या करना है आपको कि जो भी मैंने एडिट किया हुआ है मैं आपको पूरा स्टेप बाय स्टेप दिखाता हूँ। इसके बाद इसे नॉर्मल कर लेना जैसे पहले था, ठीक है। इसके बाद वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक होगी ये वाली टोन की, ठीक है, मूडी नेचुरल टोन। आपको क्या करना है, उसे डाउनलोड करना है। डाउनलोड करने के बाद लाइटरूम में ऐड करना है और ऐड करने के बाद फिर जैसे ही आपका लाइटरूम में आ जाता है यहाँ से 3 डॉट पे आना है। उसके बाद यहाँ कॉपी सेटिंग करनी है, उसके बाद डन। डन करने के बाद बैक आ जाना है अपने फ़ोटो पे। मैं यहाँ से बैक आ जाता हूँ।
और जो हमारी फ़ोटो है ये ऐसे ओपन कर लेना है। उसके बाद 3 डॉट पे आना है और यहाँ से नीचे पेस्ट सेटिंग कर देना है। तो आप देख सकते हैं कि एक बार में फ़ोटो एडिट हो गई है। तो दोनों आप एक तरीके से कर सकते हैं, बस इसमें चेंजिंग ये है कि ये थोड़ा येलो टोन है और जो मैंने एडिट किया वो थोड़ा ग्रीन टोन है। तो आपको कुछ करना नहीं है, ग्रीन टोन सिलेक्ट करके और इसको ऐसे बढ़ा लेना है, ठीक है। आपको एक बार में ये एडिट हो जाएगी। जब ये हमारी फ़ोटो एडिट हो जाती है तो हम इसे PicsArt में ओपन करते हैं, ठीक है। तो चलिए PicsArt में, तो हमने अपनी फ़ोटो को PicsArt में ओपन कर लिया है। तो इसमें सबसे पहले आपको क्या करना है दोस्तों कि आप सबसे पहले इधर में आप देख सकते हैं इफेक्ट का एक ऑप्शन शो हो रहा होगा, इफेक्ट पे आना है और नीचे में आप देख सकते हैं रिसेंट, फिल्टर, कैनवास, स्केच ये सब लिखा है। तो आपको एफएक्स पे सिलेक्ट कर लेना है और इसे राइट साइड में स्वाइप करना है। करते जाएंगे तो इसके बाद हमारे पास ब्लैक एंड वाइट का ऑप्शन शो होगा, ठीक है। अगर यहाँ पे जहाँ पे 3-4 ऑप्शन होगी तो यहाँ से ब्लैक एंड वाइट का ये ऑप्शन शो हो रहा है। तो आप इस अनुसार से ऐसे बढ़ा घटा के चेक कर सकते हैं आपको किस पे ज़्यादा मतलब ब्लैक एंड वाइट में फ़ोटो आ रही है। तो फेड को हम पूरा माइनस रखते हैं 0, ठीक है। जैसे ही इसे ऐसे करते हैं 0 पे, उसके बाद यहाँ ऊपर में शो हो रहा होगा इरेज का ऑप्शन, तो इस पर टैप कर लेंगे। टैप करने के बाद नीचे में ऑप्शन शो हो रहा है शेप का, तो यहाँ पे शेप पे एक बार टैप करेंगे तो ये हमारी ऐसे शेप खुल के आ जाएगी। तो इसे क्या करना है कि फिर से एक बार शेप पे टैप करना है और इसके बाद जो हार्डनेस है उसको फुल कर देना है। आप देख सकते हैं कि ये हार्डनेस को कम ज़्यादा करने से क्या हो रहा है। तो इसे फुल कर लेंगे। फुल करने के बाद इसको क्या करना है, ये अपने अनुसार इसको एडजस्ट कर लेना है। तो यहाँ से हम एडजस्ट कर लेते हैं, जितना आपको रखना है अपने अनुसार रख सकते हैं, ठीक है। इसको थोड़ा छोटा कर लेते हैं। ये एक हो गया, उसके बाद ये डन हो गया। उसके बाद क्या करना है, आपको जिधर भी करना है इसे स्क्रॉल करके ऐसे आप कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे बना लेता हूँ 2-3, ठीक है। इसके बाद एक और बना लेंगे यहाँ पे ऐसे करके। तो यहाँ पे मैंने 3 बना लिया। उसके बाद यहाँ पे क्या करना है, इसे सेव कर लेंगे। सेव करने के बाद यहाँ से डन कर लेंगे। तो ये हमारी पूरी कंप्लीट हो चुकी है। इसके बाद हमें इसके कॉर्नर पे फ्रेम लगाना है। तो फ्रेम लगाने के लिए हमें ड्रॉ टूल में आ जाना है। तो ड्रॉ टूल यहाँ से सिलेक्ट करेंगे। ड्रॉ टूल में आने के बाद ड्रॉ पे क्लिक करेंगे। तो सबसे पहले आपको ये ओपन करने के बाद ड्रॉ टूल में आ जाना है। ड्रॉ टूल में आने के बाद यहाँ नीचे सबसे लास्ट वाली ऑप्शन ब्लैक कलर होगी सिलेक्ट, इस पर टैप करना है। इसके बाद वाइट पे सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद ओके। ओके करने के बाद आप यहाँ देख सकते हैं शेप वाला ऑप्शन है थर्ड नंबर पे, ये वाली, इस पर टैप करेंगे और ये वाली सिलेक्ट कर लेंगे थर्ड ऑप्शन, ये देख सकते हैं ये वाली स्क्वायर वाली। उसके बाद साइज़ को फुल करना है और ओपेसिटी को फुल कर लेना है। उसके बाद ओके कर लेंगे। ओके करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ से ऐसे एक बार से ऐसे कर लेना है। जितना दूर में हमारे ये ग्रीन वाला फ़ोटो है उसके हिसाब से यहाँ एडजस्ट कर लेंगे, ठीक है। तो ये हो गई डन। इसके बाद क्या करना है, जो हमने नीचे फ़ोटो है और दो जो फ्रेम बनाया है उस पर भी सेम ऐसे ही करेंगे। तो हम फटाफट से कर लेते हैं। तो देख सकते हैं आप कि हमने तीनों फ्रेम को बहुत अच्छे तरीके से एडजस्ट कर लिया है। उसके बाद क्या करेंगे, ये हमारी यहाँ फ़ोटो कंप्लीट हो गई है। कंप्लीट होने के बाद यहाँ डन कर लेंगे। डन करने के बाद ये हमारी फ़ोटो कंप्लीट हो गई है। और लास्ट ऑप्शन इसका ये है कि हमें लाइट डालनी है। तो लाइट के लिए हम यहाँ से ऐड फ़ोटो में चलेंगे। और दोस्तों ये आपको जो भी मैं यहाँ पे फ़ोटो ऐड कर रहा हूँ लाइट की, वो आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी और वहाँ से आप डाउनलोड कर लोगे। तो जैसे ही डाउनलोड करोगे आपके डाउनलोड की फोल्डर में आ जाएगी। तो यहाँ से मैं अपने डाउनलोड फाइल को सिलेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है। इसके बाद जहाँ पे मेरा डाउनलोड है वहाँ से मैं इसे ऐड कर लेता हूँ। तो ये वाली कलर है जो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो इसी फ़ोटो को 3 बार से ऐड कर लेंगे, 3 बार टैप करेंगे 3 बार आ जाएगी, ठीक है। अब इसे क्या करना है, ये जो फ़ोटो है हमारी इसके कॉर्नर पे रखना है। आप किसी भी कॉर्नर पे रख सकते हैं, या तो इस पे या पे इस पे, कहीं पे। तो हम इसको ऊपर वाले कॉर्नर पे रख लेते हैं। और उसके बाद इसकी ओपासिटी, सॉरी इसकी ब्लेंड मोड को स्क्रीन कर लेंगे। स्क्रीन करने के बाद ये देख सकते हैं जो मैंने ये सिलेक्ट किया यहाँ पे कितना परफेक्ट लग रहा है। उसके बाद जो ये दो और PNGs हैं यहाँ पे, इसको भी हम लगा लेंगे। तो इसको भी कॉर्नर पे ऐसे सिलेक्ट करेंगे, यहाँ से ब्लेंडिंग मोड चेंज कर लेंगे। ब्लेंडिंग मोड चेंज करने के बाद स्क्रीन पे आ जाएंगे। स्क्रीन पे आने के बाद देख सकते हैं कि यहाँ पे भी ऐसे हो गई। आप इसे बढ़ा घटा दोनों सकते हैं। तो यहाँ पे छोटा रख लेता हूँ मैं, ठीक है। इसके बाद ये थर्ड वाला है, इसको भी यहाँ रख लेंगे कॉर्नर पे। इसके बाद ब्लेंडिंग मोड को यहाँ से फिर से वही स्क्रीन कर लेंगे। कहाँ चला गया, ब्लेंडिंग मोड पे आ जाएंगे।
इसके बाद स्क्रीन कर लेंगे। तो यहाँ पे पूरी कंप्लीट हो गई है, ठीक है। अगर आप इसके अलावा और भी चाहते हैं कि आप डिस्क्रिप्शन से ना डाउनलोड करें तो आपके पास यहाँ पे ऑप्शन शो हो रही होगी लेंस फ्लेयर का, जो कि आपको बाहरी कहीं से डाउनलोड नहीं करना पड़ेगा, आपको यहीं PicsArt में मिल जाएगी। तो इस पर टैप करेंगे तो टैप करने के बाद आपको बहुत सारी लाइट्स ऑलरेडी मिल जाती है फ्री में। तो आप इसमें से कोई सा भी सिलेक्ट करके उसे एडजस्ट, मतलब कोई सा भी सिलेक्ट करके आप फ़ोटो में लगा सकते हैं। तो सपोज़ ये रेड वाली मैंने सिलेक्ट की, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इसको जितना बड़ा करेंगे वो ऐसे हो जाएगी। तो आप इसको ऐसे सिलेक्ट करके यहाँ, इसको ऐसे सिलेक्ट करके यहाँ लगा सकते हैं। और इसके बाद जो भी इसका साइज़, सैचुरेशन जो भी है ऐसे बढ़ा के घटा के एडजस्ट कर सकते हैं। तो इसमें से आप कोई भी सिलेक्ट करके भी ऐसे लगा सकते हैं, या फिर इतना आपको अच्छा लगे तो इतना फिर आप डन कर सकते हैं। तो ये वीडियो पूरी तरह से कंप्लीट हो गई है। तो दोस्तों अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और इस वीडियो पर लाइक कर दीजिएगा। और रिक्वेस्ट है कि अगर आप शेयर कर सकते हैं तो शेयर कर सकते हैं। तो बस आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों, फिर मिलते हैं एक बेहतरीन सी वीडियो में।
Perfect.